दो फ्रेंड्स एक दूसरे के साथ एससे रिलेशनशिप स्टार्ट करते हैं जिसमें कोई भी कमिटमेंट नहीं कैसे रिलेशनशिप टिक पाई की आगे क्या होगा यह हम आज की मुवी फ्रेंड्स विद बेनिफिट्स यह 2011 की एक रोमेंटिक होलिवड मुवी में हम देखेंगे अगर आपको एकस्पलेंशन अच्छा लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब बीना किसे दरीके एकस्पलेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे में गारेक्टर डिलन को देख सकते हैं डिलन एक ब्लॉगर था और उसके एक कमपनी भी थी अपनी काम की वज़े से अपनी गल्फरेंड को टाइम नहीं दे पाता एक दिन जब वो मुवी देखने के लिए जाने वाले थे इस वर भी डिलन बहुत ही लेट हो गया जब वो अपनी गल्फरेंड सी मिला तो उसे वो ब्रेक अप कर लेती है कहती है तुम हमेशा आपने काम पर इध्यान देती हो मुझ पर तुम्हारा कभी भी फोकस नहीं होता इससे के पैरलल में हम हमारी और एक मैन गैरेक्टर को देखते है इसका नाम में जेमी जेमी के बॉइफरेंड ने भी आज उसके साथ ब्रेक अप कर लिया कहा कि तुम बहुत ही इमोशनली अनेवलेबल हो एक्च्वल में जेमी ये रोमेंटिक मुवीज देखती है उसे हमेशा लगता है उसे बचाने वाला प्रिंच चार्मिंग आने वाला है उसके लिए सिंग करेगा उसके लिए डांस करेगा ये सारी चीज़े बहुत ही कमिटमेंट लेती है और एक commitment करने वाला Jamie को अब तक कोई भी मिला नहीं है इन दोनों के break up के बाद इन दोनों बहुत ही hurt हो चुगे थे decide करते हैं कि अब कभी भी date नहीं करेंगे actual में Jamie नियॉयोक में रहती है और डिलन एले में इसके बाद तुरन नेकसिन में हम देखते है डिलन एले से नियॉयोक में आ रहा था उसे एक अच्छे जॉब की ओफर आई थी और यह ओफर जेमी की वज़े से आई है actual में Jamie की freelancer HR consultants है जेमी कंपनी को अच्छे employees शाहिए होती है इनका contact होने दे देती है इसी वज़े से Jamie ने डिलन को contact किया था अब जॉब इंटर्वी देने के लिए डिलन नियॉयोक में पहुचा जेमी वहाँ उसका welcome करने के लिए जेमी को लगता है कि अब डिलन को GQ magazine में काम करने के लिए मिलेगा यह उसके लिए बहुत ही बड़ी opportunity है पर डिलन को इसका seriousness नहीं था उसके live बहुत ही अच्छी थी और LA भी उसे पसंद था जेमी नहीं कहा कि New York based है तुम्हें इसे opportunity कभी भी नहीं मिलेगी इतनी बड़ी company में काम करना है बहुत बड़ी opportunity है डिलन इंटर्वी देकर रहा है और उसे job मिल भी जाता है पर अभी भी उसे New York में रहना है या नहीं इसे लेकर वो शूर नहीं था जेमी नहीं कहा कि मैं तुम्हें दिखा कर रहूंगे कि New York कितना best है वो फिर उसे Brooklyn Bridge के पास एक बार मिलेकर आए यहाँ पर डिलन एक celebrity से भी मिलता है पर उसे उतना अच्छा नहीं लगा इसके बाद उसे बहुत ही tall building के उपर लेकर आए जेमी ने कहा कि मैं जब भी upset होती हूँ तो हमेशा यही पराती हूँ यह उसके लिए बहुत ही beautiful सा experience था डिलन को भी बहुत अच्छा लगता है डिलन के father भी बहुत बड़े writer थे यह बाद जेमी को पता थी तो जेमी ने उसे पुछा तुम यहाँ पर job ले रहे हो इसके बारे में तुम्हारे father क्या कहेंगे डिलन गयता है मैं हमेशा life में जो भी करू वो अच्छा ही करूँगा यह मेरे father को हमेशा लगता था मुझे बाद प्राउड होते है इसके बाद जेमी डिलन को time square में लेकर आई वहाँ पर सब लोग एक synchronization में dance करने लगते है जेमी ने का इतनी बड़ी city में लोगों का अकिला न लगे तो इसलिए सब मिलकर यहाँ dance करते है उन्हें लगता है कि किसी चीज़ को पार्ट है यह सारी चीज़े देखकर डिलन ने भी decide कर लिया क्या वो New York में रहेगा डिलन ने फिर अपना job join किया सबके साथ वो बहुत ही friendly था उसका एक नया friend बनता है जिसका नाम है Tommy डिलन के office में इस job का contract sign करवाने के लिए Jamie आई हुई थी यह एक one year contract है पर फिर भी डिलन छोड़का जा सकता है पर जैमी कहती है कि ऐसा करना मत अगर तुम छोड़का चलेगे तो मुझे कोई भी bonus नहीं मिलेगा बात करते करते डिलन जैमी से बूश लेता है मैं सिर्फ as a friend तुम्हें पूश रहा था इसके बाद फिर यह दोनों लंच के लिए आए बाते करते करते अपने previous break up के बार में बात करने लगते है उनके ex partners को उनके बार में क्या लगता था इस सारी चीज़े एक दूसरे को उनोंने बता दी यह हमेशा एक दूसरे के साथ बहुत ही honest रहते है इस वज़े से इनकी friendship strong हो जाती है जेमी ने कहा कि कल रात मेरे घर पर party है जहाँ पर तुम और भी friends बना सकते हो डिलन भी इस party में पहुँच गया बहुत सारे मज़े करता है इसके बाद यह दूनों एक दूसरे से मिलने लग गए थे एक राट डिलन जेमी के घर पर movie देख रहा था जैसे कि हमें पता है यह जेमी को romantic movies बहुत ही अच्छी लगती है डिलन कहता है कि सारी movie एक ही type की होती है इन movie में relationship के लिए लोग कितना सब कुछ करते है किसे से प्यार करना इतना complicated होना नहीं चाहिए जेमी भी इस बात से agree करती है को कहती है कि आदमी की physical needs होती है उसे complete करने के लिए हमें इतना सब कुछ नहीं करना चाहिए डिलन कहता है कि जैसे हम किसी के साथ tennis कहलते है उसी तरीके से ये भी चीज़े होनी चाहिए दोनों को एक गंसे बहुत ही अच्छा लगा तो डिलन जेमी से बुच्छता है कि तुम्हें tennis कहलना है इसका मतलब है बिना किसी commitment के साथ डिलन उसके साथ physical relationship रखना चाहता था जैमी कहती कि ऐसा कैसे कि हम एक दूसरे से attracted भी है इन दोनों ने एक दूसरे को no diss किया और हो realize करते है कि दोनों attractive है और इसके बाद इस दोनों intimate हो गए इनोंने कसम ली थी कि इनकी relationship सिर्फ physical रहेगी कोई भी emotions involved नहीं होंगे यह हमें शाचे friends रहेंगे और कोई भी problem नहीं आएगा इस रात के बाद कुछ दिन बीच जाते है दोनों के बीच में ज़रा awkwardness था तो एक दिन जैमी ही डिलन के office में आके दोनों ने इस issue पर बात की उन्हें लग रहा था कि शायद जो भी हुआ इस वज़े से इनकी relationship में awkwardness आ चुका है डिसाइड गरते हैं कि ऐसा फिर से कुछ भी नहीं करेंगे पर एक दूसरे से दूर रह नहीं पाए और फिर से intimate हो जाते है एक दिन जब वे साथ है तब यह आचानक से डिलन और टॉमी जब hangout करें थे तब डिलन ने उसे जब जेमी के बारे में बताया तो टॉमी कहता है कि तुम्हार relationship कभी भी work नहीं करेगी लटकियों का इन सब चीजों को देखने का नजरिया बहुत ही अलग होता है वो तुम से कुछ भी कहया पर वो कुछ अलग चीज ही चाहती होगी अब ज़रा टाइम गुजर चुका था तो एक दिन जेमी रियलाइस करती है कि उसे फिर से date पर जाना है वो एक serious relationship चाहती थी डिलन कहता है कि ठीक है यह अरेंज में तोड़ने के लिए ready था इसके बाद दुनों पार्क में आए और उसने कहा कि मैं उस लड़की को date कर सकता हूँ वो ही पर जाकर उसने directly उसे बात कर ली बाद में उसे पता चला कि उस लड़की का husband और kids भी है जेमी उस पर बहुत अस्ती है उसने भी पार्क में और एक लड़की को notice किया इस बाद जेमी ने जाकर उसे अप्रोच किया वो एक डॉक्टर था और जेमी उसके साथ date पर जाने वाली थी वो दोनों first date पर गए एक दूसरे को बहुत ही अच्छे लगते है डॉक्टर का नाम था Parker और पार्कर को जेमी के साथ उसके घर पर चलना था जेमी उसे कहती है कि मेरा एक rule है पास date तक मैं किसी को भी घर पर नहीं ले जाती उसने उसे बताया कि मैंने imagining किया है कि मेरे भी life में movie जैसा एक hero आएगा मेरा एक prince charming अब जब जेमी और पार्कर डेट करने लग गए थे तो डिलन का ज़रा अकेला मैसुस होता है उसे miss करता है उसने दूसरी लड़कियों के साथ डेट पर जाने का try किया पर फिर भी उसे अच्छा नहीं लगता इसके बाद हम देखते हैं कि जेमी और पार्कर की pass rate complete हो गई थे यह दोनों intimate हो गए जेमी अगली सुबा उठी और डोनर्स लेने के लिए जाती है पार्कर मोगे का फायदा उठा कर उसे कुछ भी ना बताते हुए उसके apartment से निकल रहा था जेमी ने उसे पकड लिया तो बहाने बनाता है जेमी बहुत हर्ट होके जेमी को बुरा लगा तो पार्कर कहता है जो प्रिंच चार्मिंग तुम्हें अपनी life में चाहिए वो मैं नहीं हूँ वो उसे इतना time और attention नहीं दे सकता इसी बात पर उनका break up हो गया ये सब बात जो जेमी डिलन को बताती है डिलन कहता है कि उसे भूल जाओ वो बहुत ही घटी आदमी था जेमी को चीरफ करने के लिए उसे जो painting अच्छी लगती थी ये डिलन ने बाई कर ली थी जेमी को ये painting बहुत अच्छी लगी जब वो घर पर आये तो उसकी मदर अचानक से फिर से चली गई थी holiday था तो जेमी और उसकी मदर एक साथ time spent करने वाले थे जेमी को बहुत ही बुरा रगता है डिलन को जब ये बात पता चली तो कहता है तुम मेरे साथ मेरे घर पर आ सकती हो वैसे भी तुम घर पर बहुत ज़ादा बोर हो जाओगी उसने डारेक्ट ले टीकिट बुक कर ले और उसे घर पर लेकर आता है डिलन के घर पर उसके फादर के साथ उसकी सिस्टर भी रहती है ये सब एक दूसरे से इंट्रोडियूस हुए डिलन के फादर और उसकी सिस्टर एनी को जेमी बहुत अच्छी लगती है यहाँ में पता चलता है कि डिलन के फादर को अल्जाइमर था इस वज़े से सारी चीज़े वो भूल जाते थे वो बहुत ही ज़ादा embarrassing चीज़े करते थे वो अब जो भी चीज़े करते कभी-कभी अपने पैंट पहनना भी भूल जाते है यह सब चीज़े डिलन को ज़रा uncomfortable लगती है वो इससे embarrassed हो जाता है Slowly-slowly जेमी और एनी यह दोनों bond करने लग गई थी रात में जेमी के रूम में डिलन आ गया उसके साथ यह रात बिदाना चाहता था तो जेमी उसे मना कर देती है तो दोनों वही पर hangout करने लग गया एक दुसरे के साथ time spent करना इने बहुत ही अच्छा लगता है तो डिलन ने कहा तुम मेरे life में आई यह मुझे बहुत अच्छा लगा जेमी कहती कि तुम मेरे लिए बहुत ही special हो यह बात करते करते दुसरे के साथ intimate हो जाते है रात में जब डिलन जेमी के रूम से बाहर निकल कर अपने रूम में गया तब एने ने बात notice की थी अगली रात डिनर करते बात डिलन के फादर को अचानक से अपनी wife की याद आके उनको already divorce हो चुका था तो इस बात से उसके फादर बहुत ही upset हो गया डिलन को जिस बहुत ही embarrassing लगी थी इसके बात next day जब डिलन जेमी को CT दिखाने के लिए लेकर गया तो होल रूर साइन पर बैठ जाते है डिलन डर रहा था पर जेमी उसे जबरदस्ती लेकर गई उससे कहते कि तुम्हें अपने फादर को लेकर embarrass नहीं होना चाहिए लोग उने क्या समझते है ये चीज इतनी जादा matter नहीं करती वो तुम्हारे फादर है और तुम्हें उनी नजरों से उन्हें देखना चाहिए डिलन को ये भी बात सही लगी जिस साइन पर वो थे यहां बैठना अलावड नहीं था तो पुलिस उन्हें पकड़ भी लेते है बैचारा डिलन हाइट से डरता था तो इस वज़े से भाग भी नहीं पाया इनका वेकेंड ऐसे ही बहुत ही अच्छे से जा रहा था तब एक दिन एनी डिलन से बात करती है कहती है तुम दोनों के बीच में चल कह रहा है मैंने नोटिस क्या तुम एक दूसरे के लिए बहुत ही परफेक्ट हो डिलन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है हम दोनों सिर्फ फ्रेंड है और वैसे भी वो बहुत ही जादा डैमेज़्ट है वो मेरे साथ रिलेशन्शिप में नहीं रह सकती ये सारी बात जेमी ने सुन ली थी उसे बहुत ही अपसेट लगा रात में उसने फ्लाइट कर ली और वैसे गुस्से में वहाँ से चली जाती है डिलन में न्यॉयॉक आया अपना काम कंटिनू करता है पर उसके जेमी से कुछ भी बात नहीं होती है उसे पूरी तरीके से इंग्नोर कर रही थी है कुछ भी कॉल्स नहीं उठाती है एक दिन जेमी को एक कंपनी की रिक्वायर्मेंट आए वो डिलन को किसी भी हाल में हायर करना चाहते थे जेमी फिर भी डिलन को कॉंटेक्ट नहीं करती डिलन को पता था कि जेमी हमेशा एक टाइम पर खा जाती है बिल्डिंग के रूप टॉप पर तो उसे टाइम पर वो भी उसके पास पहुझ गया उसे बुझता है कि तुम मुझे अवाइड क्यों कर रही हो जेमी ने कहा कि मैं एमोशनली एनवलेबल हूँ हम दोनों कभी पर एक साथ नहीं रह सकते डिलन कहता है कि वो सारी चीज़े सिर्व मेरे सिस्टर से खेरा था उसका कुछ भी जादा मिनिंग नहीं है जेमी कहती कि तुमने मुझे कभी भी सिरियसली लिया ही नहीं उसे एक्चुल में डिलन के लिए फिलिंग्स आ गई थी ये बात डिलन रियलाइज नहीं कर पाता उसे इस तरीके से खोने के बाद उसे बहुत बुरा लगता है जेमी को अच्छे लगने वाली रोमेंटिक मुवी जो उसे अच्छे नहीं लगती थी ये भी उसे मिस करते हुए देख रहा था जिस कंपनी ने पहले जेमी को कॉन्टाक किया था वो ही डारेकली डिलन को कॉन्टाक कर लेती है डिलन जाकर उसके साथ मिटिंग कर आया तो जेमी कोई बात पता चलने के बात उसे कंफरेंट करने के लिए उसके पास बोच गई उसे कहती है तुम्हारा कॉंट्राइट है तुम इस तरीके से छोड़ कर नहीं जा सकते है दिलन कहता है कि मैंने सिर्फ एक ही मिटिंग की थी पर अगर सचूज में जॉब छोड़ कर जा रहाँगा तो मैं तुम्हारा बोनस का चेक में लिख कर जाओंगा फिर से इन दोनों का जगड़ा हो जाता है हम देखते हैं कि आनी को ज़रा बहार जाना था तो कुछ दिनों के लिए डिलन के फादर उसके पास आकर रहने वाले थे जेमी की मदर भी अब वापस आ गई थी एक दिन जब यह हैंग आउट कर रहे थे तो सारी सिचुएशन देखकर कहती है तुम सिर्फ डरती हो मेरी मिस्टेक्स फिर से रिपीट नहीं करना चाहती है तुम जो यह सब बात कहती हो तुम प्रिंस चार में ही चाहिए मूवी जैसा एक हिरो चाहिए पर एक्चुल में तुम यह सब चीज़े नहीं चाहती तुमें एक स्ट्रॉंग पार्टनर चाहिए जो तुम्हारे साथ पूरे वर्ल्ड पर कबजा कर सके मदर को भी लगता था कि डिलन उसके लिए परफेक्ट है तो डिलन ने वेसाई किया उसने भी अपनी पैंट निकाल दी उनने फादर के साथ लंच करता है लोग क्या करेंगे इसका उसे फरक नहीं पड़ता लंच करता है उसके फादर अचानक से किसी लड़की का नाम लेने लग गए डिलन कहता है कि वो लड़की कौन थी फादर ने कहा कि मैं जब यंग था तब वो मुझे मिली थी वो मेरे लाइफ का प्यार थी मैं कभी भी उसे भुला नहीं पाया शायद उसी वचे से तुमारी मदर ने मुझे डिवास ले लिया फादर पहले ये सब बात नहीं कर सकते थे पर वो कहते हैं ये लाइफ बहुत ज़्यादा शॉर्ट है तुम्हें इस तरीके से उसे वेस्ट नहीं करना चाहिए ये सुनकर डिलन ने रियलाइस किया कि वो कितना जेमी से प्यार करता है वो डिरेकली जेमी से मिलने के लिए निकल पड़ा जेमी आज राद उसकी मदर के साथ कही जाने वाली थी और उसकी मदर वहाँ पोश्टी नहीं डिलन जेमी की मदर के साथ बात की थी और वो वहाँ पर बहुँच जाता है अचानक से जेमी के आसपास के सारे लोग डांस करने लग गए उसने डिलन को नोटिस किया यह उसे जेमी को जिस तरीके से मुवीज अच्छी लगती है वैसे ही किया था वो गहता है कि मैंने तुम्हें बहुत ही मिस किया मुझे मेरा फ्रेंड वापस चाहिए यह तुमसे बहुत ही जादा प्यार करता हो जेमी कहती कि मुझे सब लोगों के सामने किस करो और डिलन ने भी यह किया इसे के साथ इनकी एक स्ट्रॉंग रिलिशन्शिप स्टार्ट हुई अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारे मुविस लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुई के साथ तब तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया